आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं crispy crunchy onion vada recipe, जिसे Kanda Vada भी कहा जाता है। जो स्पाइसेस हम इन वड़ों में ऐड करने वाले हैं, उनका जो टेस्ट आएगा इन वड़ों में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब आएगा। बहुत ही डिफरेंट टेक्निक से हम इन वड़ों को बनाने वाले हैं, तो एक भी स्टेप को स्किप मत कीजिएगा। और साथ ही में डालेंगे एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट, जिससे इस वड़ों का जो टेस्ट है वो दुगना होने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। चैनल पे अगर नए हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पे हमने दो medium size की ऑनियन को फाइनली चॉप करके लिया है। तीन हरी मिर्च को हमने यहाँ पे फाइनली चॉप करके लिया है, उसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे और साथ ही में ऐड कर देंगे थोड़ा सा हरा धनिया। उसके बाद हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं अदरक लहसुन, दोनों को हमने यहाँ पे क्रश करके लिया है, ये करीबन एक टेबल स्पून है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून नमक। नमक ऐड करने के बाद अब हम इन सभी चीज़ों को हाथों की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक ऐड करने के बाद जो ऑनियन है वो अपना पानी रिलीज़ करेंगी, इसीलिए हम यहाँ पे अपने हाथों की हेल्प से इन्हें अच्छा प्रेशर देते हुए हम मिक्स करेंगे ताकि जो ऑनियन है जितना पानी रिलीज़ कर सके उतना वो कर ले। जो ऑनियन है उसने पानी रिलीज़ कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ और स्पाइसेस। हाफ टी स्पून ऐड करेंगे हल्दी powder, one teaspoon red chilli powder, one teaspoon धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला और वन टीस्पून ऐड कर देंगे अजवाइन। उसे हम दोनों हाथों की हेल्प से ऐसे रब करते हुए ऐड करेंगे। जितने भी स्पाइसेस इस वड़े में लगेंगे उतने स्पाइसेस हमने यहाँ पे ऐड कर दिए हैं। अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हमारा सीक्रेट इंग्रेडिएंट। जो सीक्रेट इंग्रेडिएंट है वो है उड़द की दाल। उड़द की दाल को हमने यहाँ पे तीन से चार घंटे पहले भिगो के रख दिया था। उसके बाद हमने इसका पानी निकाल दिया है और इसे ऐड किया है इस मिक्सचर में। अगर आपके पास उड़द की दाल नहीं है तो आप यहाँ पे चने की दाल का भी यूज़ कर सकते हैं, पर दाल ज़रूर ऐड कीजिएगा क्योंकि उससे जो है ना एक अलग सा क्रिस्पीनेस आता है इन वड़ों में। दाल ऐड करने के बाद हम दाल को अच्छे से मिक्स कर लेंगे पूरे मिक्सचर के साथ में। फिर उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बेसन। हमने यहाँ पे ले लिया है एक कप बेसन। हम यहाँ पे धीरे धीरे करके बेसन ऐड करते जाएंगे। जितना बेसन हमें इस मिक्सचर को बाइंड करने के लिए लगेगा उतना हम इसमें ऐड करेंगे। अभी हमने यहाँ पे ऐड किया है करीबन तीन चम्मच बेसन। बेसन को हम यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले जो ऑनियन है वो अपना पानी रिलीज़ करेंगी, इसलिए हम यहाँ पे अभी बेसन में पानी ऐड बिल्कुल नहीं करेंगे। पहले हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि हमें इस मिक्सचर के लिए पानी कितना लगेगा। हाथों की हेल्प से हम यहाँ पे अब मिक्स कर रहे हैं इस मिक्सचर को, क्योंकि जो ऑनियन है वो अपना पानी रिलीज़ कर रही है और स्पून की हेल्प से हमें यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा है कि जो ऑनियन है वो अपना पानी कितना रिलीज़ कर रही है। अगर हम इसे हाथों की हेल्प से मिक्स करेंगे तो जो मिक्सचर है वो अच्छे से बाइंड भी हो जाएगा और हमें यहाँ पे पता भी चल जाएगा कि हमें आगे कितना बेसन लगने वाला है। अगर आप यहाँ पे हाथों का यूज़ कर रहे हैं तो हाथों की हेल्प से आप यहाँ पे इस मिक्सचर को दबा दबा के अच्छे से मिक्स करें। हमें यहाँ पे करीबन लगा है थ्री फोर्थ कप बेसन। बस हमें यहाँ पे इतना ही बेसन लगेगा।
अब हम इस मिक्सचर में ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। पानी हमें यहाँ पे ज़्यादा ऐड नहीं करना है, हमने यहाँ पे सिर्फ एक चम्मच ही पानी ऐड किया है। इसे एक बार अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसकी कंसिस्टेंसी आपको दिखा रहे हैं। आपको बस इसे इतना ही थिक रखना है। पकौड़ों के जैसा बैटर हमें यहाँ पे नहीं बनाना है। हम यहाँ पे बनाने वाले हैं वड़े, तो जो वड़ों का बैटर होता है वो थोड़ा सा थिक ही होता है। ये जो वड़ों का पेस्ट है वो रेडी है। अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। यहाँ पे एक बाउल में हमने ले लिया है पानी। फिंगर को हम पानी में डिप कर देंगे और यहाँ पे मिक्सचर से ले लेंगे थोड़ा सा पोर्शन और यहाँ पे ऐसे छोटे-छोटे से बॉल बना के रेडी करेंगे। सेम तरीके से फिंगर को हम यहाँ पे पानी में डिप करेंगे और ले लेंगे थोड़ा सा पोर्शन और इसका एक बाउल प्रिपेयर करेंगे और इसे रख देंगे साइड में। बस इसी तरीके से हम यहाँ पे पूरे मिक्सचर के सेम बाउल बना के रेडी करेंगे। लीजिए, सभी बाउल को हमने यहाँ पे बना के रेडी कर लिया है और हमने यहाँ पे रख दिया था ऑयल प्री हीट होने के लिए। जो ऑयल है उसे हमें यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से गर्म कर लेना है। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे मिक्सचर के बॉल्स जो हमने यहाँ पे बना के रेडी किए हैं। पकौड़ों की तरह हम इस मिक्सचर को इस ऑयल में ऐड कर देंगे और इसे हम फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पे करीबन तीन से चार मिनट के लिए। इन वड़ों के मिक्सचर को ऑयल में ऐड करने के बाद हम इसे ज़्यादा देर तक कुक नहीं करेंगे। हमें यहाँ पे इन्हें मीडियम फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए कुक करना है। टर्न करके हम इसे दूसरे साइड से भी एक मिनट के लिए कुक करेंगे। हम इस मिक्सचर को सिर्फ हाफ कुक ही करने वाले हैं। लीजिए, दो से तीन मिनट के लिए हमने इन पकौड़ों को उलट पुलट कर लिया है और ये रेडी है। इन्हें हम निकाल लेते हैं ऑयल में से। सभी पकौड़ों को हम ऑयल में से निकाल लेंगे और नेक्स्ट बंच इस ऑयल में ऐड कर देंगे फ्राई होने के लिए। चलिए, जब तक ये पकौड़े यहाँ पे फ्राई हो रहे हैं, हमने जो पकौड़े फ्राई करके निकाले हैं उस पर कर लेते हैं हमारी नेक्स्ट स्टेप। हमने यहाँ पे ले ली एक प्लेट और इसके ऊपर रख देंगे फ्राई किया हुआ पकौड़ा और ले लेंगे एक इस तरीके का बाउल। उसे हम पकौड़ों के ऊपर रखेंगे और हल्के हाथों से इसे प्रेस कर देंगे। प्रेस करने के बाद ये जो पकौड़ा था उसे मिल जाएगा एक वड़े का शेप। बस इसी तरीके से हमें इन पकौड़ों को कन्वर्ट कर देना है वड़ों के शेप में। एक बार हम आपको करीब से दिखा रहे हैं कि हमें यहाँ पे पकौड़े को किस तरीके से प्रेस करना है और हम इसे प्रेस करके दे देंगे वड़े का शेप। बस इसी तरीके से हम यहाँ पे सभी वड़ों को बना के रेडी करेंगे और जैसे ये हल्के गर्म रहे तभी हमें इस प्रोसेस को करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है।
सेम प्रोसेस से हमने यहाँ पे बना के रेडी कर लिए हैं वड़े और इन वड़ों को अब हम फ्राई करेंगे। जो पकौड़े हमने पहले ऐड किए थे वो भी फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें सेम तरीके से प्रेस करके वड़ों का शेप दे देंगे और जो वड़े हमने यहाँ पे प्रेस करके बना के रखे हैं उन्हें हम डीप फ्राई कर लेंगे और वो भी हाई फ्लेम पे। हमें इन वड़ों को क्रिस्पी एंड क्रंची बनाना है तो ध्यान रखिए आपको यहाँ पे इन्हें फ्राई करना है हाई फ्लेम पे। इन वड़ों को हम बीच बीच में टर्न करते जाएंगे और जब तक ये क्रिस्पी ब्राउन नहीं होते हैं तब तक हम इन्हें फ्राई करते रहेंगे। धीरे धीरे करके इन वड़ों का जो कलर है वो चेंज हो रहा है। यहाँ पे आपको कंटिन्यू इसे हाई फ्लेम पे फ्राई करना है, तभी ये क्रिस्पी ब्राउन होंगे। देखिए जो फाइनल लुक है इन वड़ों का कुछ इस तरीके से आना चाहिए। अब जो है ये वड़े बन चुके हैं, हम इन्हें निकाल लेंगे ऑयल में से। और एक बंच जो हमने वड़ों का बना के रखा है उसे भी हम इस ऑयल में ऐड कर देंगे और उन्हें भी क्रिस्पी ब्राउन हुए तक फ्राई कर लेंगे। चलिए ये जो वड़े हमने ऐड किए थे ये भी बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं। इन्हें भी हम निकाल लेते हैं ऑयल में से और रख देते हैं साइड में। अब हम इस ऑयल में ऐड कर देंगे चिली फ्राई होने के लिए। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो इन वड़ों के साथ में चिली ज़रूर सर्व कीजिएगा, बहुत ही बढ़िया लगती है। या फिर आप इन वड़ों को टोमेटो केचप या ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। लीजिए स्ट्रीट स्टाइल Kanda Vada बन के रेडी है हमारा। इसमें जो स्पाइसेस हमने ऐड किए हैं उनका जो फ्लेवर आता है वो बहुत ही बढ़िया आता है। अगर आपने ये रेसिपी एक बार ट्राई की तो ये रेसिपी आपके ब्रेकफास्ट लिस्ट में ऐड होने वाली है, क्योंकि इसका जो टेस्ट है वो आप कभी भूल नहीं पाएंगे। ये क्रंची क्रिस्पी Kanda Vada recipe आपको कैसी लगी है ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends, good bye.